एलो चिल्वेन वेल्कम टू अवर यूट्यूब चैनल सेन्राइडवान्स एड्यूकीशन। तोडेश्च वी वी ली लॉन जेनल नौलइज ओव क्लास्ट ऐवन। तोडेश्च वी ली लेसट। तिफ्ट। लेसट। फिफ्ट। इद। मिठीकल एनिमल्स। तो कल्पनानाल में रहते हैं उन आग देखा के उनकी कल्पना हम करते हैं इसी तरीके से मर्मेड होती है जलपरी यहाँ नहीं देखा है लेकिन बनकी जाती है के जिल परी होती हैं कहानियों में होती है दंख कथाव में पाए जात OL Бह सारे अनिमल्स होते है जो दंख dei आ जाते हैं एक होर्स होता है जो फ्लाइंग होर्स होता है और यस Tao तो आज किस लेशन में हम कुछ काल्पनिक केरेक्टर्स के बारे में पड़ेंगे आइए देखते हैं कि कोन कोन से हैं और हम उनको किस किस तरीके से जानते हैं let's begin the lesson this is general knowledge class 7 lesson 5 and lesson 5 is mythical animals mythical animals आज की इस लेसन में हम mythical होता है कालपनिक animal means जानवर आज की इस लेसन में हम कुछ कालपनिक animals के बारे में पढ़ेंगे let's begin lessons and mites are the integrated parts of our art and culture जो mites और legend होती है दंद कता माइन्स होती है कालपनिक कता है वो हमारी art और culture के एक एकी करत भाग है read the description and identify these mythical characters using the help box description को read करके and identify these और इन ये जो mythical characters से इनको पहचान करके help box का use करके इनकी नाम लिखने है number one is this animal has the body of a lion and the head and wings of an eagle ये जो animal है इसका जो शरीर होता है वो तो एक सेर बंख होता है और इसके जो पनक होते हैं वो एक eagle के होते हैं एक चील के होते हैं In ancient time, पुराने समय में, it was considered as the protector of the divine, इसको भगवान का रक्षक माना जाता था इसका नाम है Griffin, G-R-I-F-F-I-N, Griffin Next one is, this animal is called firebird इस animal को firebird कहा जाता है It is portrayed as a bird that dies in fire and reborn from ashes इसका जो portrait है, इसको चित्रित क्या गया है, इस तरीके से चित्रित क्या गया है कि यह एक जो आग होती है, उसमें मर जाती है और फिर वापिस से उसी से ही, उसकी जो राख होती है, उसी से ही पुनरजनम लेती है It has gold and red feathers, इसके सुनहरे और लाल पंक होते है इसका नाम है Phoenix, P-H-O-E-N-I-X Phoenix Next one is, This animal has the body of a horse with a long single horn on its head यह जो animal है, इसके जो body है, वो एक horse जैसी होती है, horse की होती है and a long single horn और एक लंबा सा, एक ही केवल, एक लंबा सा horn होता है, sing इसके सिर पर होता है, This horn can naturalize poison यह जो horn है इसका, यह है जो poison है उसको बे असर करता है Originally, it had a Billy goat beard, loins, tail and clone horse इसकी जो है, जैसे बकरी के एक दाड़ी होती है, इस तरीकी से एक दाड़ी सी होती है और इसकी जो पूँच होती है, वो एक loins जैसी होती है इसके अलावा, इसके जो खुर होते हैं, वो दो साखाओं वाले खुर होते हैं इसका नाम है Unicorn, U-N-I-C-O-R-N Next one is, in British folklore, British कथाओं में, लोक कथाओं में This ocean animal is considered to be a forewarning of disaster British लोक कथाओं में, इस ocean animal को आपदा का पूर्वा भास माना जाता था पूर्वा भास मतलब एक तरीके से, जो disaster आने वाला है, पहले से ही चेतावनी मिल जाती थी, वोर्निंग मिल जाती थी इसका नाम है, मरमेड, M-E-R-M-A-I-D, मरमेड Next one is, A-3-Headed Monster, यह एक तीन सिर्वाला monster राक्षस है With the four parts of a loin, इसका जो अगर भाग है, वो एक loin का है And hind part of a goat, और जो पिशला भाग है, वो एक goat का है, एक बकरी का है And goat's head rising from its back, और जो goat's head है, वो इसकी back से उठता है जो इसकी कमर है, back है, पीट है, उससे rise होता है, उठता है And the tail of a headed serpent और इसकी जो पूँच है, वह एक नागिन के सिर जैसी है सिर होता है, नागिन का सिर होता है, इसकी पूँच जो होती है Slain by Slain by Belloro phones, जो की मार दी जाती है, एक Belloro phones के द्वारा इसका नाम है काइमेर, C-H-I-M-E-R-A आज की इस लेसन में हमने कुछ mythical animals के बारे में, काल्बनिक animals के बारे में आज की इस लेसन में पढ़ा जो की दंत कथाओ और लोक कथाओ में पाय जाते हैं, वास्तविक तासे इनका कोई भी सम्मंद नहीं है अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें थैंक यू वेरी मच